Hello friends, welcome to my channel chef Bain 90। तो दोस्तों मैं आ गया एक नए वीडियो के साथ में और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा मेरा जो लेटेस्ट फॉर्मेट है जो स्पेशली मैंने मोबाइल के लिए डिज़ाइन किया है वो है food costing smart format for mobile. तो देख सकते हो इसकी जो लुक है बहुत ही यूनिक है और इसमें सारे फीचर्स अवेलेबल है। तो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, ये मैं आपको लैपटॉप में दिखा रहा हूँ, मोबाइल का भी व्यू हमारे पास है और ये जो फॉर्मेट है मोबाइल पे बहुत अच्छा से चल जाएगा आपका। अगर आपके पास मोबाइल है तो इस फॉर्मेट को आप डाउनलोड कर सकते हो, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सबसे पहले इस वीडियो को देख लीजिए। अगर आप, आपके पास कंप्यूटर है और Excel की थोड़ा बहुत नॉलेज है तो आप बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप मेरे से फॉलो कर सकते हो इस वीडियो पे और मैं आपको बताऊंगा किस तरह से आप इस फॉर्मेट को बना सकते हो खुद से। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इस तरह का नॉलेजेबल वीडियो मैं ऑलरेडी डाल चुका हूँ और आने वाले दिनों में भी डालता रहूँगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जैसे आप इस फॉर्मेट को डाउनलोड कर लोगे, इसका इंटरफेस जो है इस तरह का दिखेगा। इसमें दो पेज है, नीचे यहाँ पे देख सकते हो आप रेसिपी बुक है और एक रॉ मटेरियल लिस्ट है। सबसे पहले हम चला जाएंगे रॉ मटेरियल लिस्ट में, जहाँ पे हमको करना है मेन काम। जितना भी आइटम्स हमारे पास है उसको ऐड करना है। देखिए यहाँ पे आइटम कोड है, कैटेगरी है, इंग्रेडिएंट्स नेम है, यूनिट, क्वांटिटी, प्राइस, वेस्टेज और यील्ड एंड then supplier का डिटेल्स। काफ़ी टाइम हमको सप्लायर का डिटेल्स भी अवेलेबल रखना पड़ता है ताकि उन, उनसे हम कांटेक्ट कर सकते हैं और उस मटेरियल को ऑर्डर कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो रेड कलर में देख रहे हो, पहला लाइन है सीरियल नंबर और यील्ड सेक्शन, ये ऑटोमेटिकली कैलकुलेट होगा। इसमें फॉर्मूला लगा हुआ है, आगे मैं आपको बताऊंगा कौन से कौन से फॉर्मूला मैंने लगाया है। एक आइटम मैं आपको लगा के यहाँ पे दिखाता हूँ फॉर मोबाइल। देखिए इसमें IT मैंने वन जीरो जीरो वन से आइटम कोड स्टार्ट किया है। आपका हिसाब से आप कोई भी आइटम कोड जनरेट कर सकते हो। अब मैं आपको एक यहाँ पे नया आइटम ऐड करके दिखाता हूँ। जैसे मैं लेता हूँ कैटेगरी हो जाएगा इसको नॉन वेज और डक होता है ना, डक जो बदक होता है वो। यहाँ पे हम लेंगे यूनिट में ग्राम, क्योंकि हम जो है रेसिपी कॉस्ट निकाल रहे हैं ये वन थाउजेंड का हिसाब से कैलकुलेट करते हैं एक किलो को। तो हमने देखिए क्वांटिटी में हमने वन थाउजेंड लिखा है और यूनिट में ग्राम। इसका प्राइस होगा हमारा एक्स फॉर एग्जांपल सिक्स फिफ्टी एक किलो डक का। इसके बाद इसका वेस्टेज देखिए, जब हमको डक मिलता है उसका हम हंड्रेड परसेंट यूज़ नहीं कर पाते, उसका थोड़ा सा ट्रिमिंग वगैरह करना पड़ता है, कुछ चीज़ें हमको फेंकना पड़ता है। करीब करीब हमको वन फिफ्टी ग्राम हमको फॉर एग्जांपल वेस्टेज हो रहा है उस डक से। उसके बाद हमको देखिए यील्ड कलेक्ट यहाँ पे कैलकुलेट है कि ऑटोमेटिकली आ रहा है।
यहाँ पे आप चाहते हो तो सप्लायर का डिटेल्स ऐड कर सकते हो, फिलहाल मैं नहीं कर रहा हूँ। इसके बाद हमको आ जाना है रेसिपी बुक में, जहाँ पे हमको रेसिपी बनाना है। यहाँ पे सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हो सर्च आइटम नेम, क्योंकि जब हमारे पास आइटम लिस्ट में बहुत सारे आइटम्स की नेम होगा उस दौरान हम किस तरह से जल्द से जल्द आइटम को ढूंढ सकता है। इसलिए मैंने एक, एक यहाँ पे एक सर्च इंजन बनाया है, ये आपको मदद करेगा उस आइटम को, पर्टिकुलर आइटम को ढूंढने के लिए। जैसे कि एग्जांपल के लिए हमको अभी चाहिए डक, तो हम यहाँ पे लेंगे डी, सिर्फ डी से ही देखिए मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, एक ड्रॉप डाउन यहाँ पे आ रहा है, इसमें हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे डक आ रहा है। तो फिलहाल यहाँ पे एप्पल लगा हुआ है, हम नेक्स्ट वाला सेल पे एरिया में क्लिक करेंगे और यहाँ से देखिए डक को सिलेक्ट कर लिया। जब हम डक को सिलेक्ट कर लिया, इसकी यूनिट आ गया, क्वांटिटी, प्राइस यहाँ पे ऑटोमेटिकली आ रहा है। हम और एक आइटम को ऐड कर ले, जैसे कि हम यहाँ पे लेंगे चिकन, तो यहाँ पे सी कर देते हैं, देखिए यहाँ पे चिकन भी आ जाएगा। चिकन देखिए चिकन लेग आ गया, चिकन ब्रेस्ट भी आ गया, चिकन लेग ले लेते। इस तरह से हम उस किसी भी आइटम को ढूंढने के लिए उसके सिर्फ पहले जो वर्ड होता है उसको हम लेटर होता है उसको हम लिख देंगे यहाँ पे। अगर एक लेटर में नहीं आ रहा है, जैसा चिकन के लिए सी एच कर देंगे, देखिए अब यहाँ पे मैं कर देता हूँ ड्रॉप डाउन में, देखिए यहाँ पे सी एच से जितना भी आइटम है सब यहाँ पे आ रहा है। तो बहुत ही आसान है इसको यूज करना। अब फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे थोड़ा कॉर्न स्टार्च ले लेता हूँ और वाटर चेस्टनट। अब यहाँ पे आपको और कुछ भी नहीं करना है, बेसिकली सिर्फ आइटम नेम ऐड करना है और यूज एंड रेसिपी, मतलब इस रेसिपी में डक हम कितना यूज करने वाले हैं। Suppose 200 gram, chicken leg 150 gram, cabbage 200 gram, corn starch 150 and water chestnut 50 gram. तो देखिए इस तरह से हमको सिर्फ आइटम नेम ऐड करना है और इस रेसिपी में उस आइटम को कितना यूज करे उसे ऐड कर देना है, हमारा काम खत्म हो जाता है। लेफ्ट साइड में हमारे यहाँ पे FOOD COST, जिनमें सबसे पहले आ रहा है रेसिपी वेट। देखिए हमारा जो रेसिपी यहाँ पे हमने बनाया है इसका टोटल वेट यहाँ पे आ रहा है, इसका रेसिपी का कॉस्ट यहाँ पे आ रहा है, यहाँ पे वेस्टेज फिलहाल हमने ऐड नहीं किया है। इस रेसिपी को बनाते हुए अगर हमारे पास कोई वेस्टेज हो रहा है तो उस पर हम यहाँ पे ऐड कर देंगे, जैसे कि 100 ग्राम इस रेसिपी को बनाते हुए हमको वेस्टेज होने वाला है। पोर्शन साइज फिलहाल मैंने एक रखा है क्योंकि ये मेन रेसिपी है। जैसे कि अगर हम स्प्रिंग रोल वगैरह बना रहे हैं तो एक पीस स्प्रिंग रोल के लिए हम रेसिपी बनाएंगे, उसके बाद पोर्शन साइज में जाके 4 या 5 कर देंगे, जो भी हमारा पोर्शन साइज है स्प्रिंग रोल की हम 5 कर देंगे। तो देखिए नीचे पोर्शन कॉस्ट आ गया, यहाँ पे फाइनल वेट आ गया और यहाँ पे फाइनल कॉस्ट आ जाता है। फिलहाल हम इसे एक ही रहने देंगे। इसके बाद यहाँ पे देखिए यहाँ पे रेसिपी का नेम है, हम यहाँ पे रेसिपी नेम निकाल के लिख देंगे टेस्ट रेसिपी वन, जो भी आपका रेसिपी का नाम हो। डेट यहाँ पे फिलहाल मैंने आज का डेट है, आपका हिसाब से डेट चेंज कर देना है। यहाँ पे मैंने और एक सेक्शन रखा है जो आपको बताए कि जो रेसिपी हम बना रहे हैं वेज है या फिर नॉन वेज, या फिर वेज होगा तो देखिए फिर ग्रीन हो जाएगा, नॉन वेज रहेगा तो रेड हो जाएगा ऑटोमेटिकली। ये भी ये ड्रॉप डाउन से आपको सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद राइट साइड में यहाँ पे मेनू कॉस्टिंग के लिए एक सेक्शन मैंने बनाया, ये पूरा सेक्शन जिनमें हमको सेलिंग प्राइस डालना है। हमारा रेसिपी अगर बन रहा है टू थर्टी थ्री रुपीज़ में और इस रेसिपी को अगर हम 500 में सेल कर रहे हैं तब देख सकते हैं हमारा FOOD COST आ रहा है फोर्टी सेवन परसेंट, प्रॉफिट हो रहा है two seventy, two sixty seven rupees. नीचे हम थोड़ा जीएसटी के लिए भी सेक्शन लगा दिया जिसे हम टैक्स कहते हैं, टेन परसेंट फिलहाल है, अगर हम चाहते हैं तो फिफ्टी परसेंट भी कर सकते हैं। उस हिसाब से हमारा जीएसटी अमाउंट आ गया सेवेंटी फाइव रुपीज़ और फाइनल प्राइस आ गया हमारा फाइव सेवन फाइव रुपीज़। तो इस तरह से काम करता है। नीचे और एक सेक्शन यहाँ पे, यहाँ पे आप मेथड लिख सकते हो किस तरह से इस रेसिपी को बनाना है, फिलहाल मैं नहीं लिख रहा हूँ। तो ये तो था, अगर आपके पास एक मोबाइल है या फिर टैब है या फिर आप, अ, लैपटॉप में ही या फिर कंप्यूटर में इस फॉर्मेट को यूज़ करना चाहते हो, पर आपको इसको बनाना नहीं है, डायरेक्ट डाउनलोड करना है, तो डा-, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।